तो बेलकम बैक टू दे चैनल गाइस दिस इस शिवम बाजपेई और बहुत सारे बच्चों को जो है फॉम फिलब करने में बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है हम आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि हम उस समस्या का निराकर कैसे कर सकते हैं तो आपको गूगल किरॉम पर जाना है वहाँ पर ESB MP टाइप करना है तो पहली लिंक जो आएगी उस पर क्लिक कर देना है इसके बाद आपको चले जाना है यहाँ पर हिंदी सेक्षन में इंगलिस में भी जा सकते हैं तो यहाँ पर तो है अपना ऑनलाइन आविदन पत्र पुले सारक्षक भरती परिक्षा 2023 प्रारम 32 जून 2023 इस पर क्लिक करेंगे जैसे ही हम तो एक लिंक ओपन होती है इस लिंक में जो है यहाँ पर हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए Ein सबसे पहले तो अगर आपका क्या कहते हैं कि प्रॉफाईल पंजियन में अगर आपका प्रॉफाईल नहीं बना है MP-06 पर तो सबसे पहले profile बनाने पड़ेगी profile बनाने के लिए एक form होता है उस form को भरके जो अपलोड करना पड़ता है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह उसका form मैं दिखा देता हूँ आपको यहाँ पर आपको उसका form मिल जाएगा नीचे यहाँ से कहीं से इसका form जो है डाउनलोड हो जाता है तो उस form को हम डाउनलोड कर लेंगे और अगर आप यह खुद नहीं कर पा रहे हैं तो जाके जो है आप cyber cafe से जो है इसको जो है करा सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है या MP online वाले कहां जाकर जो है इसको करा सकते हैं लेकिन एक जो समस्या आ रही है कि जो बच्चों का पंजी करण है और उम्मीदवार profiling पर जाएंगे तो यहाँ पर जो है form पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है यह form प्राप्त हो जाएगा PDF के form में तो इसका जो है print out निकालना पड़ता है और print out निकालने के बाद जो है यहाँ पर जो है आपको इसको फिलप करना पड़ेगा सबसे पहले mobile number email ID टाल के profile पंजी करना पड़ेगा फिर उसके बाद जो है आपका form प्राप्त होगा लेकिन अभी जो क्या है कि हम आपको मेंची जो बताने वाले हैं वो मैं आपको बता दूँ कि दिक्कत कहां आ रहे हैं बच्चे गलती कहां कर रहे हैं तो यहां पर जैसे हम यहां पर आभीदन करने की तिथी पर यहां पर जैसे क्लिक करते हैं और PCIAT की यह तो रूल बुक डाउनलोड हो रहे हैं अपनको रूल बुक से मतलब नहीं है अपन को जो है link open करना है तो link open करेंगे और यहां link open करने के बाद यहां पर यह इस पर click करके जैसे इसको आगे बढ़ाएंगे तो यहां पर जो है हमारा पंजी करना सबसे पहले तो अपना पंजी करन करमा को date of birth मांगता है लेकिन यदि आपका profile पंजीन आधार EQC से द्वारा अपग्रेट करना चाहते तो यहां click करें तो edit profile registration पर पहले जाना है इसको नहीं करोगे तो phone आगे नहीं बढ़ेगा ठीक है यहां पर अपना जो registration number है और उसका password उसको डालना है और फिर जो है इसको आगे बढ़ाना है तो मैं मेरे पास एक registration number और password उसको डालके आगे बढ़ा दिखाता हूं कि आगे इसमें क्या आता है ठीक है तो इसके बाद हम इंटर करने के पाद detail जो है proceed to edit पे click करेंगे और proceed to edit पे click करने के बाद जो है यहां पर बता रहा है password does not exist तो हम दूसरा password डालेंगे तो सही password हम डाल चुके हैं और अब इसको आगे बढ़ाते हैं तो ऐसा page open होता है sorry ऐसा page open होने के बाद जो है यहां पर देखिएगा यही चीछ जो है मैं बताने वाला हूँ profile पंजियन e-kyc सत्यापन form क्या आप अपनी profile को e-kyc के द्वारा सत्तापित करना चाहते हैं अथवा अपनी profile की e-kyc field में संसोधन करना चाहते हैं इसको किये बिना यह form आगे नहीं बढ़ेगा और यहां पर यह लिखा है कि यदि आप अपने profile पंजियन को e-kyc द्वारा सत्त्यापित करना चाहते हैं अथवा अपनी profile पंजियन में नाम जन्नमति थी जेंडर बाद जानकारी दी गई जो है उसको kyc के द्वारा अपडेट कराना चाहते हैं और दूसरा होता है e-kyc biometric द्वारा सत्त्यापन तो कई वच्चे जैसे इस पर क्लिक कर रहे हैं e-kyc द्वारा सत्त्यापन पर वड़ा ओ-tp द्वारा सत्त्यापन पर तो otp नहीं आ रही है तो otp अगर नहीं आ रही है तो नीचे उसके लिए आवस्यक सूचना दी गई है कि e-kyc सत्त्यापन द्वारा व्यक्ति गद्विप्रण पराप्त करने के लिए आधार किर्मांग होना आवश्यक है और जैसे आधार नमबर डालके पर क्लिक करेंगे तो फिर otp आती है जैसे हम इसमें यह चैन कर लेते हैं otp वाला option और इसको आगे बढ़ा देंगे अब देखो इसको जैसे मैंने आगे बढ़ाया तो यह जो है पूरा फॉर्म जो है open होगा और फिर उसमें एक option और open होगा उसी को मुझे दिखाना है वीडियो में last तक जरूर बने रहेगा अब यहां पर जो है यहां पर मैंने बढ़ाया जैसे आगे तो यहां पर आधार क आधार कार्ड में मोबाइल नंबर उपलब्द नहीं है या आधार EKYC के OTP नहीं आ रहे बे MP Online के पास जाकर बायो मेट्रिक डिवाइस से आधार EKYC सत्यापन फॉर्म भरवा सकते हैं मतलब अगर OTP नहीं आ रहे है तो परेशान होने की आवश्यक्ता नहीं है और इसमें परेशान ना हो जाओ भाई MP Online के Official Center पर जाओ और वहाँ पर जो है आप जाके अपना फॉम भर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है अभी समय आपके पास परियाप्त है चार-पात दिन का 10 तारीक साथ सायद लास्ट डेट है लेकिन उसके पहले तक जो है आपको फॉम फिल जास समस्य आ रही है फिर हम इस वीडियो को जो है समाब्त करेंगे ठीक है एक मिनट रुक स्व्शा Shakti मैं यहाँ पर आधार नंबर डालता हूं फिर इस वीडियो को आगे बढ़ता हूं तो यहां पर हम अपना अधार नमबर डाल चुके हैं और यहां पर जो है यह capture फिल करेंगे हम 9,8,17 होते हैं और अब यहां पर हम generate कर रहे हैं EKYC OTP और जैसे हमने generate पर क्लिक किया तो यहां पर एक pop-up notification आ रहा था कल रात में जब मैं try कर रहा था और यहां पर फिर से वही problem आ रही है EKYC server is not responding please try later internal server error please try after some time the remote server return and error 500 error का code है यह internal server error तो यह समझते है जो है form fill up करने के दोरान आ रही है तो इस से निजात पाने के लिए हमें जो है यहां पर जो है आपको चुनना पड़ेगा कौन सा option अब सीधर return paid पे जाएंगे तो उसमें जो है आपको वही वाला option चुनना है जिसमें आपका fingerprint से जो है आप EKWIC कराएं बिल्कुल problem का निजात हो जाएगा और आज या कल में समस्य का निजात पाकर आप form fill up कर दीजिए last date के लिए मत बैठे रहेगा last में form नहीं भर पाएगा तो फिर होते रहोगे पढ़ने का कोई मतलब भी निकलेगा लग जाओ आज ही MP online का बढ़ियां से सेंटर ढोड़के अपना form fill up कर दो तैयारी बाद में form बनना पहले जरूरी है जिलावल पहले भर देना S.A.F. बाद में भर देना जिलावल का कोड B है और S.A.F. का कोड A है एक बार और देख लेना notification में तभी form बनना रोजगार पंजियन जीवित बना लेना form बनने से पहले तो भी अच्छा है क्योंकि form में तो फिलाव होनी रहा लेकिन form बनने से पहले से ही रोजगार जीवित पंजियन होना चाहिए वो ही बना देगा आपका MP online वाला उसी से बनवा लेना जै हिंद जै भारत